Perfection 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 यानी हंड्रेड परसेंट उत्कृष्टता। हम कोई भी काम करें, चाहे वो ज्ञान का हो, विद्या का हो, रोज़मर्रा का हो, Perfection Perfection हम कैसे देखते हैं हथेली में, आज हम इस पर चर्चा करेंगे। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। मित्रों, परफेक्शन के लिए हमेशा बोला जाता है कि कोई भी व्यक्ति सौ प्रतिशत परफेक्ट नहीं होता। ऐसा हमेशा बोला जाता है क्योंकि उसमें सुधार की गुंजाइश होती है। लेकिन हम अगर अपने आसपास की ज़िंदगी में देखें, क्या आप ऐसे ड्राइवर को रखेंगे जिसको 99.99 परसेंट गाड़ी चलाना आती हो? क्या आप एक ऐसा रसोइया रखेंगे घर में जिसको 99 प्रतिशत खाना बनाने आता हो? नहीं, आपको पूरा 100 परसेंट चाहिए होता है और जब वो 100 परसेंट मिलता है तो वो परफेक्शन हो जाता है। तो हमारे आ, समाज में एक गलत धारणा भी फैला दी गई है कि कोई व्यक्ति परफेक्ट नहीं हो सकता। नहीं, व्यक्ति का परफेक्ट होना एक अलग चीज़ है और कर्म के प्रति जब वो कर्म का निष्पादन करता है तो वो उसको हंड्रेड परसेंट परफेक्ट होना पड़ता है। हम और आप ऑफिस में काम करते हैं, एक लेटर गलत अगर हम लिख दें, कभी हम डेट गलत डाल दें तो हमको कितनी फायरिंग होती है। इस चीज़ का इल्म सभी को है, लेकिन हम बातों में आके बोलते हैं कि कोई हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होता। मित्रों, हम और आप जब हेयर कटिंग कराने जाते हैं तो हम परफेक्ट करवा के ही छोड़ते हैं। जब हम शेविंग बनाते हैं तो हम परफेक्ट करते हैं। तो इसीलिए परफेक्शन हमारे आसपास मौजूद होता है। ये कहना कि कोई व्यक्ति सौ सौ प्रतिशत परफेक्ट हो नहीं हो सकता, गलत है। अब हम हथेली में मित्रों क्या कैसे देखेंगे कि व्यक्ति परफेक्ट है या नहीं? तो ये लाइन होती है परफेक्शन की। सूर्य रेखा पर एक लाइन हो सीधी, छोटी हो, थोड़ी बड़ी हो, माइंड लगता जाती हो, थोड़ी और बड़ी हो, लाइफ लाइन तक जाती हो तो और अच्छा। ये तो फिर बहुत अच्छी सिद्धियाँ और प्राप्तियों को दिखाने लगता है, क्योंकि व्यक्ति इतना इतना परफेक्ट हो जाता है। परफेक्शन की लाइन ये होती है, दो हो जाए तो और अच्छा है, आप किसी दो काम में परफेक्ट हो जाएंगे। तो मित्र मित्रों ये होता है परफेक्शन की लाइन हमारे सूर्य रेखा में बनती है। और हम कैसे देख सक, देख सकते हैं, जैसे इन जातक को देखें हम तो इनके जो सूर्य की जो उंगली है वो सीधी खड़ी है, सीधी सी बात है, परफेक्ट परफेक्शन। ये जो भी कार्य करेंगे उसमें परफेक्शन हो जाएगा। और अपने कॉम्पिटिटर के लिए ऐसे लोग सिर दर्द हो जाते हैं, क्योंकि इनको हटाना, इनको नकारना बहुत ऐसा असंभव होता है। मित्रों, ये तो हुआ परफेक्शन की बात। अब क्या वो परफेक्शन हमारे जीवन में काम आ पाएगा? किसी विद्या का यदि परफेक्शन है तो क्या वो हमारे काम आ पाएगा? और क्या वो हमें मदद कर पाएगा एक अच्छा जीवन जीने में? तब हम गुरु का पर्वत देखेंगे। यदि गुरु का पर्वत जैसा इन जातक का बना हुआ है, ऐसा हो तो बहुत ही अच्छा, भक्ति की लाइनें बह रही हैं, ये भी एक परफेक्शन होता है। और फिर हम बुध का पर्वत भी देखेंगे। बुध का पर्वत कुछ विशेष बना हुआ है और यहाँ पे मुझे ट्रायंगल दिख पा रहा है। तो ऐसा जब ट्रायंगल बनता है तो व्यक्ति इन्वेंशन वाला होता है, रिसर्च करता है और कुछ चीज़ ऐसी इन्वेंट करके प्रोडक्ट बेचता है, वो प्रोडक्ट बना लेता है और यहाँ से वो प्रोडक्ट बना लेता है। यदि किसी के बुध पर्वत पर त्रिभुज का निशान है तो ये भी एक परफेक्शन का काम करता है। कुछ ऐसा परफेक्शन का काम व्यक्ति से करवाता है कि व्यक्ति एक प्रोडक्ट निकाल देता है और फिर उस प्रोडक्ट को सेल करके पैसे बनाता है और उसका प्रोडक्ट इतना ज़्यादा बिकने लगता है कि वो ब्रांडिंग हो जाता है। मित्रों, ब्रांडिंग जो किसी व्यापार में होती है वो एक सिटी के स्तर पे भी हो जाए तो बहुत बड़ा बिजनेस हो जाता है। एक सिटी के भले ही मल्टी सिटी ना हो, लेकिन एक सिटी में उसको ब्रांड के नाम से अगर जान रहे हैं लोग तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। और ऐसे लोग जिसके ट्रायंगल होता है वो लोग भी धन कमाते हैं। अब धन जब कमाएंगे कुछ उत्पाद बना के या प्रोडक्ट निकाल के, तब हमको एक ट्रायंगल के ऊपर एक ट्रायंगल मिलेगा, मनी ट्रायंगल यदि हम देखेंगे तो। देखिए इनका ये है मनी ट्रायंगल, ये देखिए ये इनका बेसिक मनी ट्रायंगल है जो अभी अभी कहीं से खुल गया है, यहाँ से खुल गया है। लेकिन उसके साथ साथ यदि आप देखेंगे तो एक ट्रायंगल, मैं ये वाली बात कर रहा हूँ, जब भी ट्रायंगल के ऊपर वाले हिस्से में कोई ट्रायंगल बन जाता है तो ये हमको एक एक्स्ट्रा मनी, भगवान की कृपा दिव्य मनी दिलाता है। यहाँ जो ट्रायंगल बना है, ट्रायंगल के ऊपर ट्रायंगल, ये देखिए मैं एक बार और इसे, अब देखिए ये ट्रायंगल, ट्रायंगल पे ट्रायंगल बना है। और क्यों बना है? क्योंकि ऐसे लोग एक प्रोडक्ट लेकर आते हैं और वो प्रोडक्ट खूब चलता भी है। तो इनका बुध पर्वत भी अच्छा है और इन जातक ने बहुत सारे प्रोडक्ट बनाए हैं और मार्केट में चलाए हैं स्कूल यूनिफॉर्म के नाम से, और बेतहाशा करोड़ों में पैसे का, करोड़ों का कारोबार, कारोबार किया है इन्होंने।
और इनका गुरु भी अच्छा है। तो परफेक्शन कहाँ से आया मित्रों? ये तो सबसे बड़ी चीज़ है कि परफेक्शन जो शब्द है उसे आप समझिए, उत्कृष्टता, कौशल सौ प्रतिशत किसी काम को करने का। कहाँ से देखेंगे हम? सूर्य के पर्वत से। ये सूर्य का पर्वत है, एक, एक लाइन बनी, यहाँ दो लाइन बनी है। इनको इनको दो विद्याओं में पारंगत है, ये इनको परफेक्शन है। एक बार फिर बता दूँ, लाइन अगर थोड़ी बड़ी हो जाए तो और अच्छी प्राप्ति करा देती है, और लाइन और बड़ी हो जाए तो और अच्छी प्राप्ति करा देती है आपको आपके परफेक्शन से। परफेक्शन से हमें कितना धन मिलेगा, हम ट्रायंगल और गुरु और बुध के साथ बुध को देखकर बता सकते हैं। तो इन जातक के लिए इनका यही सवाल था कि आगे क्या। अब आगे तो इन्होंने इतने अच्छे प्रोडक्ट निकाल दिए हैं, लेकिन अभी भी मैं कह रहा हूँ कि अभी भी बहुत सारी संभावनाएँ बाकी हैं इनके हाथ में, और अभी कुछ अच्छी चीज़ें हैं जो इनको अब मिलेंगी। यहाँ शनि पर्वत पे देखिए आप, अब मिलेंगी। यहाँ भी एक ट्रायंगल है और यहाँ भी एक ट्रायंगल है, और ये इनको 55 के आसपास, 55 56 से जो इन्होंने सोचा नहीं था वो इनको 55 56 के बाद मिलेगा, और ये तो यहाँ मिल ही रहा है। इन्होंने प्रॉपर्टी बनाई है, स्वयं की कमाई हुई, ये ब्लॉग बता रहे हैं, ये ब्लॉग बता रहे हैं, और बहुत सारी बनाई है। ये यहाँ पे भी हम देख सकते हैं प्रॉपर्टी की होगी, ये देखिए, ये लाइफ लाइन है। तो मित्रों, आज हमने जाना कि परफेक्शन क्या होता है और परफेक्शन कैसे फलीभूत होगा हमारे जीवन में और हमें क्या-क्या दे जाएगा। हम ट्रायंगल, मनी का ट्रायंगल, गुरु का पर्वत और बुध का पर्वत देखकर ये जान सकते हैं। आशा करता हूँ आपको मेरा मूल्यांकन परफेक्शन पे पसंद आया होगा और आपने अन्य जानकारियाँ भी जो साझा करी है वो भी गौरतलब है। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब कीजिए। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।